Hello दोस्तों, मैं कन्हैया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेस एंड स्टडी से जुड़ी टिप्स एंड अपडेट्स मिलती रहती हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम दिल्ली यूनिवर्सिटी के B.Ed special mental retardation course के लिए जो लास्ट ईयर की कट ऑफ रही थी, जो फर्स्ट एडमिशन लिस्ट रही थी, उसमें 2020 एंड 2019 की कट ऑफ का एनालिसिस करेंगे कि कितने तक बच्चों के एडमिशन हो रहे थे S T, S C, O B C, general category में। एंड इस वीडियो में 2020 एंड 2019 की जो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट रही थी, उन दोनों कट ऑफ लिस्ट का एनालिसिस आपको देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे बहुत अच्छे से दोनों ही कट ऑफ को एनालिसिस करने के बाद डाटा सेट किया गया है। तो ये डाटा आपको बहुत हेल्प करेगा इस साल की कट ऑफ को समझने में कि कितने तक आपका एडमिशन हो सकता है एंड कितने तक आप फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में एडमिशन के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी से आने वाली प्रत्येक इन्फॉर्मेशन एंड अपडेट्स आपको देखने को मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए पहले डिस्कस कर लेते हैं 2020 में जो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट आई थी DU B.Ed MR के लिए, उसमें कितने तक बच्चों का एडमिशन हुआ था। तो जनरल कैटेगरी की बात करें तो 256 उनका हाईएस्ट मार्क्स था एंड 218 मार्क्स तक उनका एडमिशन हुआ था जनरल कैटेगरी में बच्चों का। और ओबीसी में ये रहा था 198 से लेकर 170 तक बच्चों का एडमिशन हुआ था। और इसी तरह एससी की बात करें तो एससी कैटेगरी में 217 से लेकर ये उनका हाईएस्ट मार्क्स था एससी कैटेगरी में 217 एंड लोएस्ट आपका था 160 marks. First cut off list की ही डिस्कस कर रहे हैं हम, और ये फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में आप देख सकते हैं कि एससी कैटेगरी में 160 मार्क्स तक आपका कट ऑफ जा रही थी, इतने तक बच्चों का एडमिशन हो रहा था। एंड एसटी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में 116 से लेकर 96 तक बहुत ही लोएस्ट कट ऑफ गई थी फर्स्ट एडमिशन लिस्ट में। इसी तरह देखते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, तो ईडब्ल्यूएस में थोड़ा सा 214 एंड 155 के बीच में आपका एडमिशन हुए थे, बहुत सारे बच्चों के एडमिशन हुए थे। तो अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं एज पर कैटेगरी तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका इस साल भी प्रोबेबली इसी के अराउंड आपके एडमिशन हो जाएंगे। अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं तो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में आपका एडमिशन हो जाएगा। अब देख लेते हैं कि 2019 में क्या डाटा रहा था कि कितने तक बच्चों का एडमिशन हुआ था फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में। तो देखिए नीचे ये है 2019 का डाटा एनालिसिस, जिसमें जनरल वालों की कट ऑफ 265 से लेकर 196 तक एडमिशन हुआ था बच्चों का। एंड ये 2020 के मुकाबले थोड़ा सा लोएस्ट है, क्योंकि 2020 में जो फर्स्ट कट ऑफ में एडमिशन हुआ था बच्चों का वो 218 मार्क्स तक हुआ था, बट 2019 में ये 196 तक बच्चों का एडमिशन हुआ था जनरल कैटेगरी में, ठीक है। इसके साथ ही ओबीसी का देखें तो 198 से लेकर 163 तक आपका एडमिशन हुआ था 2019 में, और यही 2020 में 190 से स्टार्ट हुई थी, यानी कि सिमिलर ही कट ऑफ स्टार्ट हुई थी, बट जो एडमिशन हुआ था 2020 में वो 170 तक हुआ था और 19 में 163 तक रहा था, यानी कि थोड़ा सा जो कंपटीशन है वो बढ़ा है 2020 में एंड थोड़ा सा कंपटीशन शायद अभी भी बढ़ेगा। तो ये लगा लीजिए इससे थोड़े से ऊपर ही आपकी कट ऑफ जा सकती है, नीचे आपकी कट ऑफ नहीं हो सकती है। बाकी अभी एससी कैटेगरी की देखें तो 180 से लेकर 164 तक बच्चों का एडमिशन हुआ था एससी कैटेगरी में, और 2020 में ये क्या रहा था तो 217 से कट ऑफ स्टार्ट हुई थी और 160 तक ये एंड हुई थी। तो यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा इंक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है हमें 2020 में एससी कैटेगरी में, क्योंकि 217 से स्टार्ट हुई है कट ऑफ और 160 तक एडमिशन हुआ था। बट 2019 में ये डाटा क्या है देखो 180 से स्टार्ट हुई है, कितने लोएस्ट से स्टार्ट हुई है और केवल 164 तक ये एंड हो गए। तो सिमिलरली कहें तो 2020 में ये कट ऑफ थोड़ी सी हाई गई है एससी कैटेगरी के लिए एंड एक्सपेक्टेडली 2021 में भी ये सिमिलर ही रह सकती है या फिर थोड़ी सी ऊपर नीचे देखने को हो सकती है। बाकी एसटी कैटेगरी की देखें तो 130 से स्टार्ट हुई थी कट ऑफ एंड 96 तक बच्चों का एडमिशन हुआ था। वहीं 2020 में आप देख सकते हैं कि 116 से लेकर 96 रहा था ये कट ऑफ का क्राइटेरिया एसटी के लिए एंड इस तक बच्चों का एडमिशन हुआ था। ईडब्ल्यूएस में देखिए 195 से स्टार्ट हुई थी कट ऑफ एंड 137 तक ये कट ऑफ में एडमिशन हुआ था ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। बट 2020 में ये क्राइटेरिया कितना बढ़ चुका है देखिए 214 से स्टार्ट हुआ है कट ऑफ एंड 155 तक बच्चों का एडमिशन हुआ है। तो एडमिशन का जो क्राइटेरिया है, जो अब मार्क्स है, वो कहीं ना कहीं 2020 में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। और इसी की तरह अगर बात करें तो 2021 में भी थोड़ी सी इंक्रीजमेंट आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि हर साल थोड़ा सा कंपटीशन बढ़ता है, कम नहीं होता है। ठीक, तो ये था आपका cut off analysis. I hope अब आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि आपके कितने मार्क्स होने चाहिए जनरल कैटेगरी में और एससी में या ओबीसी में या किसी भी कैटेगरी में अगर आप हैं तो DU B.Ed MR में एडमिशन लेने के लिए आपके कितने मार्क्स होने चाहिए। ये हम अभी फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट की ही बात कर रहे थे, इसके बाद सेकंड आती है, थर्ड आती है और जब तक सीटें नहीं फुल होती है तब तक वो कट ऑफ लिस्ट आती रहती है। तो इसके अलावा भी और कट ऑफ लिस्ट आई थी जिसमें बच्चों के एडमिशन हुए थे। तो ये लगा लीजिए अगर आपके 200 बन रहे हैं जनरल कैटेगरी में तो आपका एडमिशन हो जाएगा सेकंड और थर्ड कट ऑफ लिस्ट आते आते। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी एंड आप अब अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी क्या कट ऑफ रहने वाली है इस साल। So thank you so much once again for watching this video. मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए सब्सक्राइब करके and thank you so much once again.